नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Joshi हमारी Hindi chess channel Nick chess world में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम Paul Morphy की एक बेहतरीन गेम देखने वाले हैं, तो चलो देखते हैं। उन्होंने पहली मूव की ई फोर, ई फोर के सामने ब्लैक ने ई फाइव खेला दोस्तों। Now N F three, N C six, bishop on C four. आप यहाँ देख सकते हैं शुरुआत में ही अपने दो पीस निकाल के कैसल करने की अच्छी जगह बनाने की कोशिश की है। यहाँ ब्लैक ने भी बिशप ऑन सी फाइव, इसे Giuoco Piano Opening कहते हैं दोस्तों। इसमें बहुत सारे ट्रेंड आने वाले, चलो आगे देखते हैं। यहाँ पर Paul Morphy ने एक बह, बहुत ही बेहतरीन मूव खेला बी फोर। दोस्तों यहाँ गेम के ओपनिंग में ही एक पॉन सेक्रीफाइस देने की कोशिश की जा रही है दोस्तों। यहाँ आगे कैसे टैप करते चलो देखते हैं। यहाँ पर ब्लैक ने पॉन को कैप्चर कर दिया बिशप से। Now C three, यहाँ फोर्स मूव दिया है, बिशप को यहाँ मूव करना पड़ेगा। Bishop on A five, now D four. Pawn black ने पॉन को कैप्चर कर दिया, pawn capture, pawn, now E five. दोस्तों यहाँ ई फाइव पॉन इसलिए खेला है कि सामने का ब्लैक दूसरा नाइट बाहर न निकल सके, क्योंकि वो एफ सिक्स पर आ रहा था, उसे यहाँ रोकने की कोशिश की जा रही है। दोस्तों यहाँ ब्लैक ने सिंपल पॉन कैप्चर पॉन कर दिया दोस्तों। Now C three वाला पॉन सी टू पर आएगा तो यहाँ एक बेहतरीन चेक आने वाला है और यहाँ क्वीन भी कैप्चर कर सकते हैं, पर यहाँ पर उन्होंने वाइट ने अपना क्वीन को मूव करा दिया दोस्तों और एक अटैक डाला है एफ सेवन पॉन पर। आप देख सकते हैं कि एफ सेवन पॉन हमेशा वीक रहता है, इसलिए यहाँ एफ सेवन पॉन को सेव करते हुए हुए ब्लैक ने खेला क्वीन ऑन ई सेवन। एक बेहतरीन मूव है queen on E seven. Now यहाँ वाइट ने कैसल कर दिया, अपने क्वीन को सेव कर दिया दोस्तों। यहाँ पर एक ई फाइव वाला पॉन और एक जा रहा है, वो भी सेक्रीफाइस दिया है। चलो देखते हैं आगे ब्लैक क्या मूव करते हैं। दोस्तों यहाँ भी पॉन को यहाँ कैप्चर कर दिया, नाइट कैप्चर पॉन।
दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ओपनिंग में ही चार पॉन सेक्रीफाइस कर दिए दोस्तों, पूरी गेम ओपन करके रख दिए। यहाँ से हमें ये टेक्निक सीखनी है कि ऐसी गेम में भी Paul Morphy कैसे विन हो जाते। तो चले देखते बेहतरीन स्टेप आने वाले आगे। यहाँ पर मॉर्फी ने खेला नाइट कैप्चर पॉन, अपनी गेम का पहला कैप्चर किया हुआ है दोस्तों। चलो आगे देखते हैं नाइट कैप्चर नाइट। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ अपना कैसल भी बिगड़ गया है, जी क्रॉस नाइट। यहाँ पर ब्लैक की पोजीशन बहुत ही स्ट्रांग दिखाई देती है दोस्तों। मॉर्फी अपना सब कुछ सेक्रीफाइस देने में माहिर खिलाड़ी थे, सामने वाले को पता ही नहीं चलेगा कि उसकी गेम कब फिनिश होने वाली है। वो तो सिर्फ एक एक पीस को मारता ही जाएगा और उसकी गेम कैसे ख़त्म हो जाती है। यही टेक्निक मॉर्फी से सीखने को मिलेगी। यहाँ खेला किंग ऑन एफ सिक्स। दोस्तों किंग एफ सिक्स खेला है, अब क्वीन किंग पर अटैक लाने की कोशिश है, अपना एफ थ्री वाला पॉइंट जा रहा है। अगर नाइट को मूव करेंगे तो रुक पर भी अटैक आने वाला है। फिर भी यहाँ पर मॉर्फी ने एक बेहतरीन मूव खेला, नाइट ऑन डी फोर। यहाँ पर अपने रुक को सेक्रीफाइस करने की कोशिश की है दोस्तों। अगर ब्लैक ने उसे कैप्चर किया तो क्या होता है देखते हैं। क्वीन कैप्चर रुक करता है, तो यहाँ पर एक बेहतरीन मूव खेली बिशप कैप्चर एफ सेवन। यहाँ पर ब्लैक के पास दो ही ऑप्शन है, अगर किंग को एफ एट में लाते तो बिशप ऑन ए थ्री आता है। यहाँ पर ब्लैक का क्वीन रुक से चला जाएगा दोस्तों, तो ये मूव नहीं करते तो दूसरी मूव है किंग ऑन डी एट करते तो भी यहाँ बिशप ऑन जी फाइव आता है। यहाँ आप नाइट को बीच में लाने की कोशिश करते, यहाँ भी आपका क्वीन चला जाता है दोस्तों। तो ये मूव अच्छी नहीं है दोस्तों। हमने एक बार यहाँ पर रुक को कैप्चर देखा तो हमारी गेम फिनिश हो जाती थी, हमारा क्वीन यहाँ चला जाता था। चलो अब हम किंग पर अटैक डाल के देखते हैं तो क्या होता है। तो ब्लैक ने सोचा किंग ऑन जी सिक्स, यहाँ पर अटैक डाल कर देखते तो क्या होता है। तो मॉर्फी ने simple king on H one कर दिया दोस्तों। यहाँ पर ब्लैक ने कैसल करने के लिए जगह बनाई नाइट ऑन ई सेवन।
Paul Morphy ने यहाँ एक बेहतरीन मूव खेला, रुक ऑन जी वन। दोस्तों आप देख सकते हैं जी वन की फाइल खुली थी जिसका बेनिफिट ब्लैक को लेना था, पर यहाँ मॉर्फी कैसे अटैक डालते ये देखना है। ये टेक्निक बहुत अच्छी है। यहाँ क्वीन के पास और कोई मूव नहीं है, क्वीन ऑन एच फाइव दोस्तों। Now rook take G seven. यहाँ पर एफ सेवन पॉन मैंने पहले भी कहा था कि वीक होता है, उस पॉन पर एक एक पीस बनाकर कैसे अटैक बढ़ा रहे यही देखना है दोस्तों। यहाँ पर king on D eight, bishop on G five. दोस्तों Paul Morphy के पास पीस तो बहुत कम है, फिर भी एक एक पीस का कैसे यूज कर रहे और सही जगह पर ला रहे और सामने वाले एक एक पीस को पिन कर रहे हैं और अपने एक एक पीस को डेवलप कर रहे हैं। दोस्तों ये एक बहुत बेहतरीन टेक्निक है। ब्लैक के पास पीस बहुत ज़्यादा है पर उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है गेम को जीतने का। आगे देखिए क्या होता है। अपना बिशप निकालने के लिए यहाँ सिंपल खेला है D six, now bishop on F seven. आप यहाँ देख सकते हैं कितना बेहतरीन मूव खेला है दोस्तों। बिशप ऑफ एफ सेवन करके ब्लैक के क्वीन पर अटैक किया है दोस्तों। यहाँ क्वीन के पास एक ही मूव है, queen on H three. Now bishop capture knight, queen capture bishop, bishop on H five. यहाँ पर ब्लैक किंग के पास ओनली एक ही मूव है, किंग ऑन डी एट। यहाँ Paul Morphy ने एक बेहतरीन मूव खेला, rook on G eight check. दोस्तों यहाँ पर ब्लैक ने गेम रिजाइन कर दिया क्योंकि उसकी गेम यहाँ फिनिश हो जाती है। कंपलसरी मूव है यहाँ पर, no option, rook take rook, यहाँ पर क्वीन टेक रुक, यहाँ पर किंग को कहाँ भी बाहर निकालो, यहाँ क्वीन ऑन ई एट, यहाँ गेम फिनिश हो जाती है दोस्तों। आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन तरीके से अपने step by step piece sacrifice दिए, फिर भी गेम को विन करा दिया दोस्तों।
चलो दोस्तों, मॉर्फी की एक और बढ़िया गेम देखते हैं। ये अठारह सौ सत्तावन में मराचे के सामने Paul Morphy ने खेली थी। यहाँ पर मॉर्फी ब्लैक पीस से खेल रहे थे दोस्तों, और बहुत बेहतरीन एक गेम है। चलो देखते हैं। E four, E five, N F three, N C six, bishop on C four, bishop C five. दोस्तों यहाँ पर भी Giuoco Piano opening किया गया है। Now B four, bishop take B four, C three, bishop A five, D four, E take D four, E five. Morphy ने खेला डी फाइव। दोस्तों अगली गेम में हमने देखा कॉन्सेप्ट तो वही है, पर लास्ट गेम में वाइट से मॉर्फी खेल रहे थे, इस इस गेम में ब्लैक पीस से मॉर्फी खेल रहे। हम देखते कि उन्होंने वाइट में तो गेम को जीत लिया था, अब देखते हैं कि ब्लैक से इस गेम को कैसे जीता जाता है। ये टेक्निक उनसे सीखनी पड़ेगी। चलो दोस्तों आगे देखते हैं। Pawn capture pawn, Q capture pawn. यहाँ पर वाइट ने कैसल कर दिया, एकदम गेम सेफ है दोस्तों। यहाँ पर ब्लैक ने खेला knight on E seven and G five. दोस्तों अभी तो हमने कैसल किया भी नहीं है और नाइट यहाँ पर अटैक देने आ गया है। देखते हैं Paul Morphy इसका कैसे आंसर देते हैं। यहाँ पर मॉर्फी ने खेला, उन्होंने भी सिंपल कैसल कर दिया दोस्तों। Now bishop on D three. दोस्तों मॉर्फी पर अटैक लाने की कोशिश की जा रही है। चलो देखते हैं मॉर्फी इसका कैसे आंसर देते हैं। उन्होंने खेला bishop on F five. Bishop के सामने अपना बिशप खड़ा कर दिया है दोस्तों, एक बेहतरीन मूव के लिए ब्लैक से। चलो आगे देखते हैं क्या होता है। Bishop capture bishop, knight capture bishop, bishop on A three.
दोस्तों एक बेहतरीन अटैक डाला है, दोनों में से एक बढ़िया पीस जाने वाला है। क्वीन और रुक दोनों पर बिशप से वाइट ने अटैक किया है। पर आपको पता है मॉर्फी को जीतने के लिए ज़्यादा पीस की ज़रूरत नहीं होती, जितने भी पीस होते वहीं से ही ये गेम जीत लेते दोस्तों। यहाँ पर मॉर्फी ने खेला queen on G six, now bishop take F eight. एक बड़ा पीस यहाँ पर वाइट ने कैप्चर किया है, बहुत बेहतरीन मूव के लिए। चलो अब ब्लैक ने खेला queen take knight, now bishop on A three, अपना बिशप को वापस ले गए। यहाँ पर D cross C three, bishop on C one. एक फिर से एक और अटैक दिया है मॉर्फी के क्वीन पर। देखते आगे क्या होता है। Q G six, bishop on F four, R D eight. दोस्तों मॉर्फी ने यहाँ बहुत ही बढ़िया मूव किया, आर डी एट करके वाइट की क्वीन पर अटैक डाला है। Queen on C two, knight on D four. फिर से दोस्तों आप देख सकते हैं एक बेहतरीन attack knight on D four, queen queen पर अटैक डाला हुआ है। वाइट ने यहाँ पर एक बेहतरीन मूव खेला क्वीन ऑन ई फोर। दोस्तों आप देख सकते हैं क्वीन ई फोर क्यों खेला है, क्योंकि उनके जी टू का पॉन जो किंग के पास जी टू अगला पॉन जी टू वाला पॉन था, उसे यहाँ सेव करने की कोशिश की है। पर यहाँ Paul Morphy ने एक बेहतरीन मूव खेला जहाँ से वाइट ने गेम रिजाइन कर दी। दोस्तों तो आप वीडियो को स्टॉप करें और सोचिए कि Paul Morphy ने कौन सा स्टेप खेला होगा कि वाइट को गेम रिजाइन करनी पड़ी। दोस्तों यहाँ पर Paul Morphy ने एक बेहतरीन मूव खेला नाइट ऑन जी थ्री, अपना नाइट यहाँ दोस्तों सेक्रीफाइस कर दिया। अगर आप नाइट को कैप्चर करते हैं तो आपका क्वीन यहाँ पर दोस्तों चला जाता है। अगर आप क्वीन को कैप्चर करते हैं तो यहाँ पर आपकी गेम फिनिश हो जाती है दोस्तों। Knight on E two check and mate. दोस्तों मॉर्फी को गेम जीतने के लिए इतने बड़े पीसों की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपने दोनों गेम में देखा है, उनके पास जो पीस होते वहीं से गेम जीत लेते। ये उनकी एक बहुत सुंदर टेक्निक है दोस्तों। आपको इन दोनों वीडियो में से बहुत अच्छी जानकारी मिली है। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, subscribe और शेयर ज़रूर करें दोस्तों।